हेलो गैस कैसे हैं आप लोग स्वागत हैं आप लोगों काा फिर से मेरे एक नuchar है वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गयज कि इनफिनिक smart 8 phone में आप लोग auto call recording को कैसे बंद कर सकते हो अगर आपके पास एक इनफिनिक smart 8 phone है और इस phone में आपको auto call recording को बंद कर देना है मतलब यहाँ पर जो आपके phone में automatically call record हो रहे है आपको पता भी नहीं चल रहा है कि automatically आपके phone में record हो रहे तो आगर आप लोगों को check भी करना है कि आपके phone में auto call recording on है क्या off है आपको कैसे check करेंगे और अगर on है तो कैसे आप लोग इसको बंद करेंगे तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा गाईस आप लोगों को इसलिए वीडियो को लास तक देखिए और अगर वीडियो पसान आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लिजिए तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं अगर आपके फोन में भी सारे ही कॉल पर रिकॉड हो रहे हैं अन्नावन नंबर हो या सेब किये हुए नंबर हो या ओफिस के नंबर हो सभी पे रिकॉड हो रहे तो उसको बंद करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने फोन के एपलिकेशन को ओपेन कर लेना है जिससे आप लोग कॉल वगरा करते हो ओपेन करने के बाद यहापर उपर की तरफ देख सकते हैं गईस एक सेटिंग्स का ओप्षन देखने को मिलेगा तो इस सेटिंग्स के ओप्षन पे क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद देख सकते यह आपर उपर ही है auto call recording का option अगर यह आपके phone में on है तो आपके phone में जो है automatically call recording होते रहेंगे office के number से हो unknown number से हो या save की ओवे number से हो सारे ही number पर यह call recording होने लगेंगे तो अगर इसको बंद करना है और यह आपर देख सकते हैं बंद हो चुका है और बंद होने के बाद आपके phone में किसी भी call में automatically record नहीं होगा ठीक गैस तो यहापर से आप लोग check भी कर सकते हो और इसको बंद भी कर सकते हो तो ऐसे करके जो आप लोग अपने infinite smart 8 phone में auto call recording को बंद कर सकते हो तो कैसा लगा आप लोगों कोई वीडियो अगर वीडियो पसंद आये हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी subscribe जरूर से कर लिजिए मिलते हैं गर लेक नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई